मध्य प्रदेश की बात की जाए तो जहां एक तरफ प्रधानमंत्री 400 पार का नारा दे रहे हैं, वहीं बीजेपी ने एक टारगेट रखा है कि इस बार 29 की 29 सीटें जीतेंगे। कैसे देखते हैं आप?
ये ऐसे देखते हैं जिस तरह से ये पीठासीन अधिकारी भारतीय जनता पार्टी का प्रचार कर रही है, कार्यकर्ता वहां मौजूद नहीं थे, ये कह रही मोदी मोदी भाजपा, तो ऐसे 400 पार करेंगे। जब हमारे वहां मतदाता बंधुओं ने आपत्ति ली और सॉरी बोल रही है मेरे से गलती हो गई ये, और भाजपा मोदी भाजपा मोदी कर रही है, तो जहां मतदाताओं ने भगाया वहां से, ये तत्काल फिर कलेक्टर से मैंने बात की, एडीएम से का फोन आया और उसको वहां से हटाया, सस्पेंड किया। तो ऐसे 400 पार कर सकते हैं, बाकी तो इनके पास कर रहे।
ये वीडियो आप देख सकते हैं कि कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, क्या इनके खिलाफ आपने शिकायत की?
ये माफी मांग रही है, माफी मांग रही है खुले रूप। बिल्कुल शिकायत की, मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग को शिकायत की, कलेक्टर को शिकायत की, एडीएम से बात की, हमने धरना दिया और वहां से तत्काल इसको हटाया, सस्पेंड करने का आश्वासन दिया कि कड़ी से कड़ी कार्रवाई इसके करेंगे।
मुद्दों के साथ इस बार आपने चुनाव लड़ा, क्योंकि हमने देखा कि महाकाल घोटाले,
मुद्दे उज्जैन में भ्रष्टाचार, उज्जैन में भय का वातावरण, उज्जैन में शराब माफियागिरी, भू माफियागिरी, छिपरा मांस का शुद्ध, किसानों के साथ धोखा, युवाओं के साथ धोखा, और सबसे बड़ा धोखा भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार, इन्होंने 5 साल तक सिर्फ किसानों की जमीन हड़पने का काम किया, किसानों ये उनके 2-3 चहेतों के साथ मिलकर चंदाखोरी का काम किया और सिर्फ झूठ बोला। 5 साल तो ना किसानों की कहीं लोकसभा में चौपाल पे आवाज उठाई, ना लोकसभा में उठाई, ना युवाओं के लिए रोजगार की बात की, ना शिक्षा की, ना स्वास्थ्य की, हर मामले में 0 0 0, तो कहीं दिख ही नहीं रहा, ये स्थिति है। अभी मुख्यमंत्री जी आए, उनके सामने नहीं दिखे, मैं मुख्यमंत्री से निवेदन करूंगा।
लेकिन मालवा निवाड़ बीजेपी का गढ़ माना जाता है, क्या इस बार आप इस गढ़ को भेदेंगे?
ये तो 4 जून को परिणाम जब दिखेगा, उज्जैन आलोट संसदीय क्षेत्र के मेरे परिवारजनों को आशीर्वाद मिलेगा, तो इस बार 100% महाकाल की कृपा से, छिपरा माँ की कृपा से, जनता जनार्दन के आशीर्वाद से परिवर्तन होगा और जीत मिलेगी।
एक राहुल गांधी, प्रियंका गांधी एक बड़ी बात कहते हुए नजर आ रहे हैं, महीने के जो मतदाता आम जनता है उन्हें जो 10,000 रुपए देने का वादा किया जा रहा है, क्योंकि वैसे ही मध्य प्रदेश में कर्ज है, केंद्र सरकार लगातार कर्ज ले रही है, तो ऐसी स्थिति में जो बड़े वादे किए जा रहे हैं।
जी निश्चित रूप से लगभग देश के 80 करोड़ परिवारों को गरीबी के नीचे लाया भाजपा ने। तो ऐसे समय में कांग्रेस ने आदरणीय राहुल गांधी जी ने 8,501 लाख रुपए साल की गारंटी युवाओं को दी है। इससे सीधा सीधा लाभ और आर्थिक संपन्नता आएगी और गरीबी कम होगी। तो निश्चित रूप से ऐतिहासिक ये योजना है कांग्रेस पार्टी ने लागू की है।
For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.